Hello friends, welcome to CraftLas. आज मैं आपको माता रानी का बहुत ही सुंदर लहंगा चुनरी बनाना सिखाऊंगी चोली के साथ। उसके लिए मैंने एक पेस्टिंग पर इस तरह का बहुत ही प्यारा एक कपड़ा साटन का पेस्ट कर लिया है। इस पेस्टिंग को मैंने पहले भी लड्डू गोपाल जी की ड्रेस पे आपको पेस्ट करना बताया है कि हम किस तरह से प्रेस से इसे पेस्ट कर सकते हैं। बराबर कर लिया है इसे, रेक्टेंगुलर पीस है, आप अपनी माता रानी की मूर्ति के हिसाब से इसकी हाइट ले सकते हैं। तो चलिए अब मैं इस पर पेस्ट करूँगी। ये एक नेट का कपड़ा है मेरे पास, फ्लास वाला, तो उसे मैं इस पर अटैच कर लूँगी सिलाई करके। तो चलिए इसको अटैच कर लेते हैं और अंदर की तरफ इसे सील करते रहें और सिलाई मशीन की हेल्प से आप इसे फोल्ड कर लें। ये ड्रेस बिल्कुल डिज़ाइनर होगी और जो आने वाले नवरात्रे हैं आप उसके लिए इसे बना सकते हैं। देखिए इस तरह से इसे फोल्ड करना है और सिलाई मशीन से जस्ट इस पर सिलाई लगानी है। चारों साइड या तीनों साइड आप इसे कर सकते हैं। मैं तीन साइड करूंगी, नीचे की साइड इसे छोड़ूंगी ताकि हमारी एक फ्रिल बन जाए बहुत प्यारी सी। तो चलिए एक्स्ट्रा जो नीचे कपड़ा बचेगा आप उसे काट लेना, क्योंकि नेट है थोड़ा सा ये खिंचता है और बहुत सफाई से इस पर सिलाई लगाते रहें। बहुत इजी है ये ड्रेस बनानी। हम लोग अभी बाहर से कुछ भी ख़रीदने के उसमें नहीं है लॉकडाउन की वजह से, तो हम लोग घर पे ही इसे बना सकते हैं। देखिए तीनों साइड से मैंने इसे सिलाई लगा दी है और अब मैं इसमें चुन्नट डालूंगी। चुन्नट मैं ऊपर की साइड से देखिए इस तरह से हमने डालने हैं। बुकरम है तो बहुत अच्छी इसकी शेप आएगी। एक के ऊपर एक थोड़ा थोड़ा कपड़ा रखते हुए चुन्नट डालें और इस तरह से बहुत सुंदर एक लहंगे का लुक आ जाएगा। और कलर भी बहुत प्यारा लग रहा है इसका। आप भी अपने हिसाब से येलो, रेड, पिंक, ऑरेंज इस तरह के कुछ भी जो फैब्रिक आपके पास पड़ा हो तो आप उससे बना सकते हैं। बहुत कम फैब्रिक लगता है इसमें। चुनरी बनेगी, चोली बनेगी, बहुत प्यारा डिज़ाइनर पीस बनेगा ये एक। एंड तक देखिएगा क्योंकि एंड में मैं एक इसमें एक बहुत ही डिज़ाइनर पीस ऐड करने वाली हूँ। तो चलिए ऊपर एक सिलाई लगा के इसे सील कर लेते हैं जो हमने अभी चुन्नट बनाई है। देखिए ये हमने सिलाई लगा दी। हम इसमें लेस का यूज़ करेंगे। आप चाहे तो आप इसको विदाउट लेस भी बना सकते हैं। अगर आपके पास अच्छी सी कोई लेस ना हो तो आप इसे गोल्डन या वाइट कलर की कोई लेस लगा के भी बना सकते हैं। पर मेरे पास अभी थोड़ी सी लेसेस पड़ी हैं तो मैं इसमें यूज़ करूँगी और आपको बताऊँगी कि उन लेसेस से हम इसको डिज़ाइनर कैसे बना सकते हैं। तो चलिए ये हमारी ऊपर चुन्नट बन गई है। अब मैं इस पर लगाऊंगी ये वाली लेस। तो इस लेस को आप ऊपर की साइड से भी लगा सकते हैं और नीचे की साइड। मैं थोड़ा सा नीचे गैप छोड़ते हुए लगाऊंगी इसे। और देखिए इसको ऊपर नीचे दोनों तरफ इसको फेस करके लगा सकते हैं। ये मिरर्स वाली लेस है और मेरे पास ये बची हुई थी और इस कपड़े के साथ भी मैच हो रही थी, तो इसीलिए मैं इस पर ये लगा रही हूँ। आप देखेंगे मैंने नीचे थोड़ा स्पेस छोड़ा है ताकि एक हमारा अलग सा लुक आ जाए इसमें।
देखिए, ये सिलाई मशीन की हेल्प से आप ये सब काम कर सकते हैं और बहुत प्यारा आप अपना माता रानी के लिए लहंगा रेडी कर सकते हैं। आप इस लहंगे को राधा रानी जी को भी पहना सकते हैं अगर किसी के पास जुगल सरकार की जोड़ी है। देखिए, ये हमारा बन के रेडी हो गया है और अब हम बनाएंगे चुनरी। चुनरी के लिए एक पीस ले लिया है मैंने इस तरह का लंबा, पर इसे थोड़ी सी कटिंग की ज़रूरत है और ये सेम फैब्रिक नेट का मैं इस पर लगाऊंगी। उससे पहले थोड़ी कटिंग कर लेते हैं। कटिंग के लिए मैं थोड़ा सा ऊपर नीचे से चौड़ा छोड़ते हुए सेंटर से मैं पतला करूंगी ताकि हम अच्छे से इसे ओढ़ा सकें। देखिए, इस तरह से इसे कट कर लें और ये हमारा बेस रेडी हो गया है। हमने इस पर इस तरह का सेम नेट अटैच करना है, वो भी आप सिलाई मशीन से अटैच करेंगे। तो चलिए इसे भी अटैच कर लेते हैं। थोड़ा-थोड़ा पीछे की साइड मोड़ते हुए अटैच करें और हमारी जो लहंगे के साथ की चुनरी है फिर हम उस पर लेसेस लगा के उसको भी सजाएंगे। तो इस तरह से आप नवरात्रे पे अपनी पसंद का, अपने हिसाब का, जितनी भी आपके पास मूर्ति है उस हिसाब से आप हाइट की मेजरमेंट लेके, और अगर आपके पास पुरानी कोई ड्रेस पड़ी है उनकी तो आप उससे भी मेजरमेंट लेके कटिंग कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से सिलाई मशीन से आपको इसे पक्का करना है और दोनों चीज़ें अटैच करनी है आपस में। ये हमारी अटैच हो गई हैं और ये मेरे पास एक कॉइन्स वाली लेस है, पतली लेस है, इसीलिए मैं इसे चुनरी पे लगा रही हूँ। देखिए, इसे दोनों साइड लगाना है हमें चुनरी पे और नीचे ऊपर नहीं लगाएंगे। आप चाहें तो लगा सकते हैं क्योंकि डिज़ाइन है, आप अपने हिसाब से इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से लेस लगा सकते हैं, कलर ले सकते हैं, हाइट इसकी ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो देखिए ये, और ये जो हमने लहंगे पे लेस लगाई थी वो मैं थोड़ा सा वही जैसे लहंगे पे ऊपर करके लगाई थी उसी तरह से चुनरी पे भी थोड़ा सा गैप छोड़ के लगाऊंगी। पर उससे पहले ये गोल्डन लेस लगा लेते हैं क्योंकि दोनों तरफ से हमें इक्वल बिठाना है। तो ये देखिए, ये हमारी चुनरी भी रेडी हो गई है। अब हम बनाएंगे चोली। चोली के लिए मैंने हाइट देख के और एक पीस ले लिया है रेक्टेंगुलर, बीच में से उसे फोल्ड कर दिया है और इस तरह से हम नेक को कट कर लेंगे। ये गला कट हो गया है, सेंटर से एक और कट लगाएंगे जिससे कि हम माता को ये पहना सकें। अब चलिए इस पे लेसेस लगा लेते हैं। सेम कॉइन वाली लेस मैं गले पे लगाऊंगी, ये देखिए, और साइड्स पे अपनी मिरर वाली लेस लगा देते हैं और ये हम अटैच कर देते हैं सिलाई करके। और इस तरह से ये लग गई है और नीचे मैंने फिर कॉइन वाली लेस लगाई है। अब हम डोरी लगाएंगे। तो देखिए ये हो गई और डोरी मैंने पहले से बना के रखी हुई है और डोरी इसके साथ अटैच करेंगे ताकि ये देखिए इस साइड अटैच करेंगे डोरी को ताकि हम इसे पहना सकें और पीछे की साइड इसे बांध सकें। सेम डोरी मैं लहंगे पे लगाऊंगी ताकि लहंगे को भी हम पीछे से बांध सकें। तो देखा आपने, बहुत ज़्यादा इजी है इसे बनाना, थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा पर आप बहुत अच्छी एक चीज़ बना लेंगे घर पर ही जो आप अपने नवरात्रों में माता को पहना सकें। तो देखिए ये लग गई हमारी डोरी भी।
आप इसको किसी भी स्टेप पे स्किप कर सकते हैं, लाइक अगर आपको लेस नहीं लगानी है तो वो ना लगाएं। और ये देखिए, ये छोटा सा एक मैंने बुकरम के साथ अपना बेस का पीस रेडी करके रखा था और जिसके आसपास मैं ये लटकन वाली लेस लगा रही हूँ। जो मैंने आपको कहा था कि इसको एक डिज़ाइनर पीस बनाएंगे वो यही है। और इस छोटे से पीस को मैं इसमें लगाऊंगी, लहंगे में लगाऊंगी और आप देखिएगा लहंगे का पूरा लुक बदल जाएगा और ये बहुत ही प्यारा लहंगा लगेगा। देखिए ये हमारा एक पीस कट हो गया है, एक तरह का ट्रायंगल है ये नीचे से मुड़ा हुआ और ये यहाँ लगेगा। तो चलिए इसको भी अटैच कर लेते हैं। थोड़ा देख के मशीन चलाइएगा क्योंकि अब ये बहुत सारी लेयर्स हो गई हैं इस पर, तो थोड़ा आराम से, और ऊपर भी थोड़ा आराम से लगेगा। और ऊपर की साइड भी मैं एक लेस लगाऊंगी मिरर्स वाली, क्योंकि वो काफ़ी अब यहाँ पर हमें ऊपर लगाना होगा ताकि बहुत अच्छी इसकी फिनिशिंग आ जाए। जो सिलाई है वो हमारी सारी छिप भी जाएंगी और एक मिरर की और लेस लग जाएगी। तो देखिए ये हमने मिरर की लेस भी लगा दी है और लहंगा बन के रेडी हो गया है। बहुत प्यारा माता रानी के लिए, कलर भी बहुत प्यारा लग रहा है। और ये हमने चोली बनाई थी, देखिए, जो हम पीछे से बांध सकते हैं। और ये है चुनरी। तो देखा आपने, हमने बहुत ही जल्दी बहुत ही अच्छा एक लहंगा रेडी कर लिया है। आप होप I hope आपको अच्छा लगा होगा। मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। Thanks.